हे गाइज, कैसे हो आप लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका superfastclasses YouTube channel पे। आ, दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं सीधे सीधे आपको बता दूं कि एक्चुअली मेरी तबीयत ख़राब थी कई दिनों से, इसलिए चैनल पे वीडियो नहीं आ पा रही थी और अभी भी आ, मेरी तबीयत अच्छी नहीं हुई है उतनी, तो हो सकता है ये वीडियो शूट करते समय मैं कई बार रुकूँ, आ, लेकिन चलो मैं मैनेज कर लूँगा। आ, बाकी हो सकता है आज से या कल से अब आ, लगातार वीडियो आपको मिलनी चालू हो जाएंगी। और अब आप लोग के बोर्ड परीक्षा में आप जानते होंगे कि अगर आप क्लास टेंथ UP Board के स्टूडेंट हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, क्योंकि दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च में तो आपका एग्जाम होना ही है। तो आप लोग का जो जनवरी फरवरी है, जनवरी के अंत में ये शायद फरवरी से आप लोग की, ठीक है, प्री बोर्ड परीक्षा स्टार्ट होगी। तो उसी प्री बोर्ड परीक्षा के लिए मैं ये जो ऑफलाइन बच्चे हैं उनके लिए ये पेपर बना रहा था, आप लोग देख सकते हो, ठीक। तो मैंने सोचा कि यार क्यों नहीं ये ऑनलाइन जो लड़के हैं उनके लिए भी बनाया जाए। और ये जो सारे के सारे क्वेश्चन मैंने इसमें खुद ये टाइप किया है, खुद डाला हुआ है। तो ऐसे ये क्वेश्चन डाला हुआ है ना कि आप लोग की जो मेन बोर्ड परीक्षा होगी यानी जो आ, मार्च में, उसमें इसमें से डायरेक्टली क्वेश्चन फंसेंगे। जी हाँ मेरे दोस्त, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहना और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। और देखो, अगर अगर आपको अब अब मात्र दो तीन महीने बचे हैं, इसमें मैं बता दूं आप सब लगभग तो आपका सिलेबस ख़त्म ही होने वाला होगा, आप सब सब्जेक्ट आप जानते ही होंगे। तो अब इस समय आ, क्या करना होता है कि जितना भी आप लोग का जैसे अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर हुआ, उसके अलावा जितना भी ये मतलब आपको प्री बोर्ड पेपर मिले, अभी तो आपका प्री बोर्ड स्कूलों में स्टार्ट नहीं हुआ होगा लेकिन आगे चलकर होगा, तो जितना भी प्री बोर्ड पेपर आपको मिल जाए, जितने इसकी स्कूलों का मिल जाए, सबको आप सॉल्व कर लो। उसके अलावा जितने भी previous year paper, model paper मिल जाए, सबको सॉल्व कर लो। अगर इतना भी कर लेते हो तो यार आप लोग का सत्तर अस्सी परसेंट बन जाता है। आ, तो चलो मैं इसके एक एक क्वेश्चन को सॉल्व कराता हूँ, ज़्यादा मतलब बकवास ना करते हुए। इधर मैं आ जाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो, इसमें आप जानते हो कि UP Board का, ठीक है, जो बोर्ड परीक्षा 2023 है, ठीक है, बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए आप जानते हो कि क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, ठीक है, शुरू में 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा नए पैटर्न के अनुसार। तो चलो यहाँ पे शुरू में हम लोग के जो 20 ऑब्जेक्टिव है उनको कर लेते हैं। और जो ये ऑब्जेक्टिव होंगे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें से लगभग 10 ऑब्जेक्टिव आपके प्रमुख लेखक, उनकी रच या प्रमुख रचयिता, ठीक है, यानी वही रचना मतलब गद्य से लेखक, पद्य से लेखक, उनके विधाओं के बारे में प्रश्न पूछा जाएगा। उसके अलावा जो 10 प्रश्न होंगे वो आप लोग के ग्रामर सेक्शन यानी हिंदी व्याकरण से होंगे, जिसमें रस, छंद, अलंकार, उपसर्ग, प्रत्यय सब रहेगा, ठीक। तो चलो इनको हम लोग एक एक कर कर देख लेते हैं। तो इसमें देखो सबसे पहले ये शुरू में 10, यहाँ देखो यहाँ तक आओगे तो 10 आप लोग के मैंने बताया कि आप लोग की रचनाओं विधाओं से संबंधित प्रश्न होंगे और आगे आप लोग के ग्रामर से प्रश्न होंगे। तो सबसे पहले हम लोग 11 से शुरू करते हैं, 11 तक से 20 तक के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, यानी जो हिंदी व्याकरण वाले क्वेश्चन है उसके बाद इनको सॉल्व करेंगे। तो चलो सबसे पहले यहाँ देख सकते हो ग्यारहवां प्रश्न है कि शोक विकल रो वहीं सब रानी, रूपशील बल तेज बखानी, करही बिलाप अनेक प्रकार, प्रकारा यहाँ पे होगा, देखो मुझसे ये टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, करही बिलाप बिलाप अनेक प्रकारा, पर ही भूमि तल बार ही बारा। इसमें उपयुक्त पंक्तियों में रस, इस उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है ये हमसे पूछ रहा है, ठीक। तो देखो इस पंक्ति में आप लोग को इसका मतलब अगर आप समझते होंगे तो आपको ऐसे भी आप लोग यहाँ देखो पर ही भूमि तल बार ही बारा कर ही बिलाप, बिलाप यानी वही रोना, तो ये पता चल रहा है कि वो रो रही हैं और बार बार भूमि तल पर गिर जा रही हैं। ये कब की घटना है, ये मतलब ये कब किस चीज़ पे बनाया गया, जब राम मतलब वनवास जाते हैं तो उस समय जो आ, मतलब उनकी माँ होती है और अन्य आप जानते हो दशरथ की आ, कई पत्नियाँ थी, सभी रोती हैं, ठीक है। तो उस समय मतलब वो जो रो रही हैं, ठीक है, तो उस समय उसी को एक पंक्ति के रूप में यहाँ कवि ने लिख दिया है और पूछ रहा है कि इसका इसमें कौन सा रस है। तो सिंपल है भाई कि दुखी है उस समय, दुख ही है तो उसमें करुणा का रस होगा, करुण रस होगा, ठीक है। ये सिंपल ये ऑप्शन हो जाएगा। हास्य रस तो नहीं होगा, शांत रस नहीं होगा, अद्भुत रस नहीं होगा, ये होगा करुण रस, ठीक, क्योंकि करुणा भरा हुआ है। चलो अगला हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे हम लोग का बारह नंबर प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न क्या है, आप स्क्रीन पे साफ साफ देख सकते हो। बारह नंबर प्रश्न है, ठीक है, कि रोला छंद में कितने चरण होते हैं। देखो आपके एग्जाम में दो चीजें पूछेगा, एक रोला पूछेगा, एक दोहा। पहले क्या था ना कि इससे मतलब रोला और दोहा से पहले आप लोग का क्या था कि पहले आ, एक मिनट मैं थोड़ा मोबाइल का आ, ओके एरोप्लेन मोड में डाल देता हूँ, नहीं तो बार बार ये मैसेज आए, आएगा, दिक्कत करेगा। पहले रोला और सोठा का परिभाषा और उदाहरण पूछा करता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब उदाहरण नहीं पूछेगा बल्कि इससे ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न पूछेगा। तो यहाँ बोला कि रोला छंद में कितने चरण होते हैं, तो देखो जो रोला होता है सबसे पहले, ठीक है, आ, देखो यहाँ पे मैंने दोहा लिखा है क्या, रोला दोहा नहीं सोरठा, रोला और सोरठा दो मतलब इन दो टॉपिक से प्रश्न पूछा करता है, जिसमें रोला छंद में कितने चरण होते हैं। तो देखो रोला जो छंद होता है, ठीक है, ये रोला और सोरठा ये सब छंद के प्रकार होते हैं। तो रोला में कुल आठ चरण होते हैं। आठ चरण कहने का मतलब क्या, आपने देखा होगा कि जैसे ये एक लाइन लिखी, कामा हो गया एक लाइन, फिर यहाँ एक लाइन, फिर कामा एक लाइन, फिर एक कामा, ये ऐसे आप लोग देखे होंगे, मतलब यहाँ कुछ लिखा होगा, ऐसे आप लोगों ने जो भी आप देखोगे तो वो आपका मतलब, और इसमें मतलब इनमें मात्राओं की संख्या के आधार पे इनको बताया जाता है कि ये सोरठा है कि रोला है। तो चूंकि ये जिसमें चार लाइनें होती है और आठ, ये पहला चरण, ये दूसरा चरण, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, आठ चरण होते हैं, वो क्या होता है, रोला होता है। और सोरठा में क्या होता है कि देखो इस प्रकार लाइन्स होती हैं और उसमें चार चरण होते हैं। तो रोला छंद में सीधे ही याद रखिएगा कि आठ चरण होते हैं और सोरठा में चार चरण होते हैं, सिंपल, ठीक। चलो आगे हम लोग चलते हैं, अगला इधर हम आगे प्रश्न देख लेते हैं। ग्यारह बारह के बाद हम लोग इधर तेरह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। एक मिनट, चरण कमल बंदौ हरिराय में अलंकार है। सिंपल ये आप लोग की बुक में दिया हुआ एक मतलब ये लाइन है, ठीक है, आ, class 10th की पद्य भाग में कि चरण कमल बंदौ हरिराय में कौन सा आ, मतलब अलंकार है, हमसे ये प्रश्न पूछ रहा है। तो सीधे सीधे याद रखिए कि रूपक अलंकार। उसके बाद यहाँ देखो अनुपस्थित में उपसर्ग है। उपसर्ग क्या होता है? उपसर्ग जो किसी शब्द के पहले लगा हो, किसी शब्द के पहले लगा हो, तो देखो अनु और उसके बाद ये पस्थित बच जाएगा, तो अनु उपसर्ग है। हंड्रेड परसेंट लड़के, नब्बे परसेंट लड़के क्या करेंगे कि अनु पे क्लिक करेंगे, लेकिन गलत हो जाएगा। यहाँ अनु नहीं है। देखो यहाँ आप अलग अलग इनको करोगे तो इस उधर जो शब्द बनता है उसका एक अर्थ निकलना चाहिए। तो अनु और पस्थित का मतलब तो कुछ मतलब खास नहीं है, ये तो गलत है। तो इसको अलग अलग करोगे तो अन प्लस उपस्थित होगा, ठीक है। तो इसमें अन प्रत्यय होगा, ना कि अनु, ठीक। अन प्लस उपस्थित, क्योंकि उपस्थित एक अपने आप में एक अच्छा शब्द है, ठीक। तो उपसर्ग जो पहले लगा हो तो इसमें अन पर उपसर्ग लगा है और ये कि ये जो शब्द बचेगा वो बच जाएगा उपस्थित, सिंपल। अब देखो आहट प्रत्यय युक्त शब्द है, ओके। अब प्रत्यय क्या होता है? प्रत्यय जो किसी शब्द के बाद में लगा होता है, जैसे उपसर्ग पहले लगा था तो ये बाद में लगेगा। तो देखो सजावट, यहाँ वट है, देख रहे हो वट वट, तो ये तो गलत है ये सब। अब देखो आहट यहाँ में पच रहा है कि आहट प्रत्यय शब्द है, तो ये जगमगाहट, क्यों? क्योंकि जगमगाहट, देखो यहाँ आ का मात्रा है तो आ और ह और ट, आहट हो जाएगा ये, और ये एक आगे एक शब्द बन जाएगा सिंपल। तो ये इसका आंसर हो गया। उसके बाद देखो पंद्रह के बाद हम लोग सोलह राम, राम रहीम में समास है। सिंपल, यहाँ जब बीच में ऐसे डैश आ जाए या इसका आप मतलब एक तरह से समासिक विग्रह करो, राम रहीम का आप करोगे तो इसका मतलब क्या, राम और रहीम, तो बीच में और आ जाए, ठीक है, राम और रहीम, तो ऐसे बीच में और आ जाए अथवा या आ जाए समास विग्रह करने पर, या बीच में ऐसे ये डैश रहे, जैसे आप लोग का एक माता पिता भी होता है, बीच में डैश होता है, तो ऐसे बहुत सारे शब्द होंगे। तो इसमें सिंपल आप सीधे सीधे याद रखिए द्वंद्व समास होता है। और द्विगु समास कहाँ होता है? जहाँ संख्या का बोध होता है। जैसे, जैसे एक तरह से हम लोग संख्या के बोध में त्रिभुज बोल सकते हैं, त्रिभुज यानी तीन भुजाओं का समूह, तो वहाँ तीन भुजाओं का समूह यानी संख्या का बोध करा रहा है तो वहाँ द्विगु समास होता है। लेकिन वही संख्या का भी बोध हो तीसरा अर्थ भी निकले, जैसे यहीं पे हम लोग त्रिनेत्र बोल दें तो त्रिनेत्र मतलब ये संख्या का तो बोध करा रहा है कि मतलब तीन नेत्रों का समूह, लेकिन वो एक तरह एक तीसरे शब्द को भी डिनोट कर रहा है कि मतलब शिव, त्रिनेत्र मीन्स शिव। तो ऐसे इसको बहुव्रीहि समास बोलेंगे, न कि द्विगु समास। सिंपल, आई होप आप लोग द्विगु समास और बहुव्रीहि समास में अंतर समझ गए होंगे। उसके बाद सत्रह नंबर प्रश्न है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। सत्रह नंबर प्रश्न है कि तालाब, ठीक है, हाँ, तालाब शब्द का तत्सम रूप होगा, ठीक है। चलो इसको हम लोग देख लेते हैं एक मिनट, ओके। तालाब शब्द का तत्सम शब्द होगा या तत्सम रूप होगा। देखो तत्सम मीन्स क्या, एक तरह से हम लोग बोले तो एक तरह से शुद्ध हिंदी, शुद्ध संस्कृत के शब्द। तो तालाब को हम, तालाब तो ऐसे हम लोग ऐसे बोलते हैं, ये तद्भव शब्द हो गया तालाब, ठीक है। ये क्या होता है, तद्भव शब्द होता है। इसका सिंपल जो तत्सम शब्द होता है वो तड़ाग होता है, आप सब लोग जानते हो, तड़ाग मीन्स तालाब होता है, ठीक। अब देखो यहाँ पे है अश्व शब्द के पर्यायवाची शब्द है। अश्व मीन्स वही घोड़ा, अश्व मीन्स क्या होता है, घोड़ा, तो इसका पर्यायवाची शब्द है तुरंग है, पीयूष सुधा, विहंग, द्विज या मरकट कपि। तो सिंपल है ये अश्व शब्द। देखो पीयूष सुधा तो होगा नहीं, क्योंकि पीयूष सुधा सोम ये किसका होता है, अमृत का होता है। मरकट, देखो मरकट मुझे तो नहीं पता, लेकिन कपि मीन्स बंदर, कप, बंदर को ही कपि बोलते हैं, ठीक। तो इसका मतलब ये बंदर का पर्यायवाची मरकट और कपि हो गया। और विहंग और द्विज, देखो द्विज मुझे इसमें भी मालूम नहीं है, लेकिन विहंग मीन्स पक्षी होता है, इसका मतलब ये पक्षी का पर्यायवाची शब्द है। तो बचा ये, तो ये ऑप्शन हम लोग का सही हो जाएगा। तो ये हम लोग को तीनों गलत हो जाएंगे, क्योंकि अश्व का हमें पर्यायवाची शब्द पूछ रहा था, तो अश्व का हमें पर्यायवाची शब्द तुरंग और है होगा। और तुरंग हम लोग किसको बोलते हैं, तुरंग मतलब बहुत तेज दौड़ने वाला, वो हम घोड़े को ही बोलते हैं। तो ये फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। क्लियर। चलो इधर हम लोग 19 नंबर प्रश्न देख लेते हैं। 19 नंबर प्रश्न है कि नदीव्य नदी का रूप है। देखो ये तो आप लोग याद कर लीजिएगा, नदी का और मधु का रूप आप याद कर लेंगे तो बेटर रहेगा, और फल का भी रूप याद कर लीजिएगा। सिंपल है, नदीभ्य मतलब ये नदी का आ, कौन सा रूप है, ठीक है। तो आप लोग जब इसका रूप पढ़ोगे, ठीक है, तो इसमें आपको पता चलेगा कि ये तृतीया विभक्ति बहुवचन का रूप है, ठीक है। नदिभ्य जो देखो नदिभ्य और ये तृतीया विभक्ति और चतुर्थ दोनों का ही रूप है, तृतीया विभक्ति और चतुर्थ विभक्ति, तीन मतलब तीसरे और चौथे इन दोनों में आता है, लेकिन दोनों में ये बहुवचन का रूप है, सिंपल, ठीक। तो कहीं इसमें ऑप्शन हो कि तृतीया विभक्ति बहुवचन तो ये भी सही है, और कहीं ये भी ऑप्शन रहे कि चतुर्थी विभक्ति बहुवचन तो वो भी ऑप्शन सही होगा, ठीक। तो यहाँ तो बाकी तो यहाँ चतुर्थी कहीं नहीं है, तो ये सारे ऑप्शन गलत, तो ये ये सही, क्योंकि तृतीया विभक्ति बहुवचन का रूप है नदीभ्य, ठीक। अब देखो यहाँ है कि पठतु रूप है पठ धातु का, जो पठतु रूप है वो पठ धातु का कौन सा रूप है। देखो ये पठतु पठताम पठन तो ये आज्ञा के रूप में प्रयोग होता है, ठीक है। तो ये आ, किस आ, ये लोट लकार, इसको हम लोग लोट लकार बोलते हैं, लेकिन लोट लकार में कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है ये हमें बताना है। तो देखो जो लोट लकार है आप सीधे सीधे पढ़ोगे पठतु पठाम पठंतु, यानी सीधे सीधे ये लोट लकार का प्रथम पुरुष एक वचन रूप है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, बाकी ये सब गलत हो जाएंगे। तो इस प्रकार हमने 10 हम लोगों ने हिंदी व्याकरण के एक तरह से अब बोल सकते हैं प्रश्न देख लिया। अब चलिए इधर हम लोग के जो रचनाओं से सब संबंधित प्रश्न है उनको हम लोग देख लेते हैं, और इसमें काफ़ी आपको अच्छी चीज़ सीखने को मिलेगी। देखो जैसे यहाँ पे कि झूठ झूठा सच के लेखक हैं। अब देखो यहाँ पे मैंने जानबूझकर एक इसमें ऑप्शन गलत डाला हुआ है, क्यों? क्योंकि इससे मैं कुछ चीज़ें आपको सिखाना चाहता हूँ। मान लो आप लोग के 20 ऑब्जेक्टिव आ जाए आपके एग्जाम में, ठीक है, उसमें से मान लो एक ऐसा ऑब्जेक्टिव हो या एक से अधिक भी हो सकते हैं जिसका मतलब आंसर ही गलत हो, यानी चारों ऑप्शन में से कोई ऑप्शन सही ना हो, तो उसका क्या होगा, उसका ओ एम आर शीट पे आप आंसर क्या भरोगे। तो आप कोई भी उस चारों ऑप्शन में से कोई भी आप ओ एम आर शीट पे आंसर भर देना, ठीक है, भर दोगे तो आपको नंबर मिल जाएगा, भले ही आपने गलत भरा है। अगर आप नहीं भरे हो तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि कोई क्वेश्चन है उसका चारों ऑप्शन में से कोई ऑप्शन सही नहीं है, मतलब ये मतलब प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, ठीक है, बोर्ड वालों की तरफ से, तो आप ओ एम आर शीट पे क्या भरोगे।
तो उसको खाली नहीं छोड़ना है। आपको ओ एम आर शीट पर पहला, दूसरा, तीसरा कोई भी भर दो, भले ही आप मतलब जानते हो कि तीनों में से, चारों में से कोई सही नहीं है, लेकिन आपको भरना होता है। ये मतलब ओ एम आर शीट भरने का नियम है कि उस अगर कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है, उसका ऑप्शन नहीं मिलता है, तो आपको अगर कोई लड़का कोई भी ऑप्शन चारों में से भर देगा तो उसको एक मार्क मिल जाएगा अगर क्वेश्चन गलत निकल जाए तो। लेकिन अगर नहीं भरता है ओ एम आर शीट तो उसको नंबर नहीं मिलेगा। तो आप तो भर ही देना, क्योंकि आप लोगों में तो माइनस मार्किंग भी नहीं है, ठीक। तो आप आई होप आप मेरी बातों को समझ गए होंगे, ठीक। तो यहाँ पे देखो झूठा सच के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, अमृत राय, महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर। तो चारों में से ये कोई नहीं है, क्योंकि झूठा सच के लेखक यशपाल है, ठीक है। कौन है? झूठा सच के लेखक यशपाल है, एक उपन्यास विधा की ये रचना है। तो अब आप लोग एग्जाम में आप कैसे मतलब आपको एम आर शीट मिलेगी तो कैसे भरोगे आप लोग? तो भाई सिंपल मैंने आपको बताया कि इन चारों में से कोई भी ऑप्शन ना मिले तो आप चारों में से कोई भी एक ऑप्शन भर देना, आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक। चलो अगला हम लोग क्या भूलूँ कि याद करूँ किस विधा पे आधारित रचना है। तो देखो क्या भूलूँ कि याद करूँ और नीड़ का निर्माण फिर, ये जो दो रचनाएं हैं आप कथा विधा पे आधारित रचनाएं हैं और किन की हैं, तो हरिवंश राय बच्चन की, ठीक। अगली तीसरी रचना है कि लहरों के राजहंस के लेखक का नाम है। ओके, लहरों के जो राजहंस है उसके लेखक का नाम क्या है? सिंपल है, मोहन राकेश का एक ये प्रसिद्ध नाटक विधा की रचना है लहरों के राजहंस, ठीक। उसके बाद देखो ये चार नंबर प्रश्न है कि कंकाल नामक नाटक के लेखक हैं। ओके, कंकाल नामक नाटक के लेखक कौन है? तो आप अगर नहीं जानते तो मैं आपको बताना चाहूँगी कंकाल, तितली, इरावती, जिसमें से इरावती अपूर्ण नाटक रह गया था, ठीक है, वो तीनों नाटक जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा था, ठीक। तो कंकाल नाटक के लेखक हैं तो जयशंकर प्रसाद, बाकी ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे। उसके बाद देखो ये पांचवा प्रश्न के आधुनिक काल की समय सीमा है। देखो सिंपल याद रखिएगा, आधुनिक काल की जो समय सीमा है वो अठारह सौ तिरालीस से अब तक मानी जाती है। हालांकि आधुनिक काल को कई कालों में और भी बांटा गया है, वो चलो वो अलग बात है, लेकिन आधुनिक काल की समय सीमा अठारह सौ तिरालीस से अब तक की समय को माना जाता है, ठीक। उसके बाद पाँच के बाद इसमें छः प्रश्न है कि मुंशी प्रेमचंद द्वारा संपादित पत्रिका है। देखो हंस आप सब लोग जानते हो, हंस और हंस के अलावा एक मर्यादा पत्रिका के भी संपादक मुंशी प्रेमचंद्र थे, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बाकी ये गलत हो जाएगा, ठीक। तो मर्यादा और हंस पत्रिका के संपादक थे मुंशी प्रेमचंद्र, इसको आप लोग याद रखना, ठीक। यहाँ पे चलो ये हम लोग छः के बाद सात नंबर प्रश्न और हम लोग के तीन चार प्रश्न बचते हैं, इनको कर लेते हैं क्योंकि पहले ही हमने व्याकरण के प्रश्न कर रखे हैं। केशवदास की रचना है, ओके, केशवदास की रचना है रामचंद्रिका, आंगन के पार द्वार, प्रेम वाटिका, प्रिय प्रवास। तो देखो केशवदास एक प्रसिद्ध रीतिकालीन कवि थे, रीतिकाल के एक प्रसिद्ध कवि थे, ठीक है। और जो रामचंद्रिका है इनकी एक प्रसिद्ध रचना थी, कौन? रामचंद्रिका, ठीक। और यहाँ प्रेम वाटिका किसकी थी? तो याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, वो रसखान की थी। और आंगन के पार द्वार की अगर बात करें तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है। और प्रिय प्रवास की बात करें तो काफ़ी एक मतलब प्रसिद्ध महाकाव्य है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का प्रिय प्रवास। ठीक, चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि तीसरा तार सप्तक कब प्रकाशित हुआ? देखो तार सप्तक, इसका मतलब कितने लोग नहीं समझते। तार सप्तक तीसरा, तार सप्तक पहला, तार सप्तक दूसरा। देखो तीन तार सप्तक हुए, इनका मतलब क्या है मैं बता देता हूँ। इसमें देखो जैसे कई मतलब कई लेखक मिलकर और एक ही मतलब बुक में अपनी रचनाओं को संकलित किए, उसी को कई कवियों का एक समूह की रचना कहा गया जिसका नाम दिया गया तार सप्तक। तो ये तीन हुई। तीसरा तार सप्तक उसमें पूछा कि उसका कब प्रकाशन हुआ, तो देखो पहले का अगर मैं बताऊं तो उन्नीस सौ तिरालीस में प्रकाशन हुआ, दूसरे की मैं बताऊं हाँ तो वो हुआ उन, उन, उन्नीस सौ उनचास में, और तीसरे का उन्नीस सौ उनसठ में। तो प्रश्न के अनुसार ये ऑप्शन सही है, लेकिन मैंने आपको तीनों बता दिए कि पहला ये पहला तिरालीस में, दूसरा उनचास में और तीसरा उनसठ में। ठीक, आप तीनों याद करिएगा क्योंकि कौन पूछेगा इसमें तो कोई भरोसा नहीं है। चलो ये देखो ललित ललाम के रचयिता हैं। देखो जो ललित ललाम है, ठीक है, एक प्रसिद्ध रीतिकाल का ग्रंथ है और इसके जो रचनाकार हैं वो है मतीराम। इसको आप लोग याद रखिए, इन इसका मतलब मतीराम एक रीति युग रीतियुगीन कवि हैं। ठीक, नौ के बाद हम लोग दस नंबर प्रश्न देख लेते हैं। दस नंबर प्रश्न है कि ठूठा आम किस विधा पे आधारित रचना है? ओके, कहानी पे, उपन्यास पे, आलोचना पे, संस्मरण पे। तो देखो झूठा जो सच है वो भगवत शरण उपाध्याय द्वारा जो आ, लिखित संस्मरण विधा की रचना है। ठीक है, तो ठूठा आम किसके द्वारा लिखा गया है? तो भगवत शरण उपाध्याय जी के द्वारा जो संस्मरण विधा पर आधारित रचना है। तो देखो इस प्रकार हमने पूरे के पूरे कितने दस दस बीस क्वेश्चन हम लोगों ने बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लिया। आ, ये सारे के सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, बाकी इसी प्रकार की आपको और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर कर बताना कि भैया हमें और इसी प्रकार की वीडियो चाहिए। आ, और अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना। चलो मैं आपसे मिलता हूँ इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.